सो गाइस, आज की डेट में ऐसा कोई बंदा नहीं है यूट्यूब पे जिसको algrow के बारे में नहीं पता। और बाई चांस अगर आपको algrow के बारे में नहीं पता है सो मैं आपको बता दूं, algrow एक ऐसा चैनल है यूट्यूब पे जिसने within three months hundred के सब्सक्राइबर्स क्रॉस कर दिए हैं और without any promotion, without any shout outs from big YouTubers, खुद के दम पे, खुद की मेहनत पे उसने हंड्रेड के सब्सक्राइबर क्रॉस किए within three months and that is really fascinating. And उसका कंटेंट भी काफ़ी कमाल का है। सो, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप algrow जैसा थंबनेल कैसे बना सकते हो और algrow जैसे थंबनेल बनाने के लिए ट्यूटोरियल आपको हज़ारों में मिल जाएगी यूट्यूब पे, बट मेरी वाली वीडियो में थोड़ा यूनिक है क्योंकि सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Logic Behind Algrow's thumbnail और उसके बाद मैं आपको बता दूंगा ट्यूटोरियल। सो बिना देर के करते वीडियो को स्टार्ट। सो गाइस, अगर आपने नोटिस किया होगा तो algrow अपने हर एक वीडियो के थंबनेल में red colour as a background colour यानी कि as a main colour choose करता है और इसके काफ़ी सारे रीजंस है। नंबर वन रीजन ये है कि रेड कलर काफ़ी ज़्यादा आई कैची है और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। सो अगर आपके फीड में algrow की वीडियो आ जाती है तो सबसे पहले आपका ध्यान उसकी वीडियो के ऊपर ही जाएगा, ना ही कि अदर वीडियो सराउंडिंग it, क्योंकि वो रेड कलर काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है। सो अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो, लेफ्ट साइड पे है एक रेड कलर का रेक्टेंगल और राइट साइड पे है एक डार्क ब्लू कलर का रेक्टेंगल। सो मुझे कमेंट में लिख के बताओ कि दोनों में से कौन सा कलर अट्रैक्टिव है। तो चलो अभी मैं डार्क ब्लू कलर को स्विच करता हूँ टू पर्पल कलर। सो अभी भी आप देख सकते हो कि रेड कलर काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव रहता है। सो अभी मैं वापस से पर्पल कलर को स्विच करता हूँ टू ग्रीन कलर और अभी आप वापस देख सकते हो कि रेड कलर ही डोमिनेटिंग है, रेड कलर ही काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। तो आप ऐसे कंपेयर कर सकते हो कि कौन सा कलर ज़्यादा अट्रैक्टिव है और मोस्ट ऑफ the cases में रेड कलर ही काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और आई कैची लगता है। नंबर टू रीज़न ये है कि रेड कलर काफ़ी सारे कलर्स के साथ घुल मिल जाता है, यानी कि अच्छे से कॉन्ट्रास्ट करता है, जैसे कि white colour, black colour, yellow colour, orange colour and green colour. So ये दूसरा रीज़न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो, अगर आपने एक पैटर्न नोटिस किया होगा algrow के थंबनेल के अंदर, सो वो क्या क्या चीज़ें यूज़ करता है। सबसे पहले वो टेक्स्ट यूज़ करता है और वो टेक्स्ट सिर्फ दो ही कलर्स के होते हैं, वाइट वरना तो ब्लैक। दूसरी चीज़ algrow यूज़ करते हैं अपने थंबनेल में वो है screenshots from YouTube studio. So आपको पता रहेगा कि यूट्यूब स्टूडियो फुल वाइट कलर का रहता है और रेड और वाइट काफ़ी बढ़िया कॉन्ट्रास्ट लगता है। सो, जब भी वो स्क्रीनशॉट यूज़ करता है तो वो काफ़ी ज़्यादा बोल्ड, अट्रैक्टिव और रीडेबल हो जाता है। और तीसरी और लास्ट चीज़ वो यूज़ करता है वो है एलिमेंट्स, लाइक टिक का एलिमेंट हो गया, यानी कि टिक का स्टिकर, एरो का स्टिकर, वैसे कुछ वो एलिमेंट्स यूज़ करता है और मोस्टली वो सारे एलिमेंट्स का कलर ग्रीन कलर रहता है। सो, मैंने आपको पहले कहा था, जो कि हमारा दूसरा रीज़न था रेड कलर काफ़ी सारे कलर्स के साथ अच्छे से कॉन्ट्रास्ट में आता है, जैसे कि ग्रीन, वाइट, ब्लैक। सो ये सारे कलर्स वो यूज़ करते हैं बैकग्राउंड के ऊपर और इसकी वजह से उसका थंबनेल काफ़ी ज़्यादा सिंपल रहता है बट काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव भी रहता है। तो सो अगर आपको अपने थंबनेल को कैची और अट्रैक्टिव बनाने का है, so I will also recommend you guys to use a dark bold colour like red, orange, yellow like that. So अभी हम बढ़ते हैं ट्यूटोरियल की तरफ। ये वाला ट्यूटोरियल काइनमास्टर के ऊपर करने वाला हूँ। सबसे पहले प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करो और sixteen is to nine ratio choose करो। उसके बाद आपको सिंपली आपको रेड कलर का एक बैकग्राउंड चूज करने का है। सो मैं जल्दी से ये वाले कलर को एक डार्क रेड कलर में करता हूँ। या there you go, this is the perfect red colour. उसके बाद क्या करने का, आपको अपने स्क्रीनशॉट्स को इंपोर्ट करने का है। सो मैं अभी अपने स्क्रीनशॉट को कर देता हूँ इंपोर्ट और आपको अपने हिसाब से इसको अलाइन कर देना है। और हाँ गाइस, अगर आपको आइडियाज़ नहीं आ रहे तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, आप सिंपली यूट्यूब पे जाके algrow के चैनल पे जाके उसके कुछ थंबनेल के आइडियाज़ ले सकते हो। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि डिट्टो कंप्लीट कॉपी करो, आप ऐसे स्क्रॉल डाउन करके आपके जो टॉपिक है उससे कुछ मैच हो रहा है आपको वैसा कुछ आइडिया लेके ऐसा कुछ थोड़ा बहुत कॉपी कर सकते हो। सो ये मैं एक आपको एक टिप दे रहा हूँ और ये काफ़ी यूजफुल भी रहेगी। तो मैं वापस से जाता हूँ अपने Editing Software के ऊपर और इसके बाद आपको टेक्स्ट ऐड करने के, तो टेक्स्ट ऐड करना भी काफ़ी इजी है। आपको सिंपली टेक्स्ट के ऊपर जाने के है और आपको जो टेक्स्ट लिखने का पहले वो लिख दीजिए। तो गाइस मैंने अपना टेक्स्ट लिख दिया है, ओके के ऊपर क्लिक कर दीजिए। और अभी आपको सबसे इम्पोर्टेंट काम आता है इसका फॉन्ट चूज करना। तो फॉन्ट चूज करने के लिए आपको इधर जाने का है और इधर जाके आपको करोड़ों में काफ़ी सारे फॉन्ट्स मिल जाएंगे। सो, मेरा पर्सनल फेवरेट फॉन्ट है सेंस सेरिफ में जाता हूँ मैं और मैं ये वाला फॉन्ट चूज़ करता हूँ। सो, आपको ये वाला फॉन्ट डाउनलोड करने का है तो आप एसेट स्टोर पे जाके डाउनलोड कर सकते हो। सो, मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड या गाइस there you go, आप देखते हो मेरा फॉन्ट चेंज हो गया है। इसके बाद आपको सिंपली थोड़ी बहुत शेडोज ऐड करने की है, तो शेडोज के ऊपर जाने का है, उसको कर देने का इनेबल एंड आप इधर से अपनी सेटिंग्स ट्वीक कर सकते हो अपने मुताबिक। सो मैं अभी थोड़ा थोड़ा इधर साइज़ बढ़ाता हूँ और अपने मुताबिक आपको जो अच्छा लगे, जो आउटपुट अच्छा आ रहा है आप वो चूज़ कर सकते हो। और हाँ गाइस, अगर आपको कुछ और टेक्स्ट ऐड करने का है सो आप वो टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हो और बाकी सब फॉन्ट स्टाइल सेम रखना। तो अभी मैं कर रहा हूँ, आप ज़रा गौर से देखना।
मैंने अपना एरो एडजस्ट कर दिया है। सो अभी मुझे जो एरो और टेक्स्ट का कलर सिमिलर सा लग रहा है, सो मेरे को अभी थोड़ा चेंज करने का है टेक्स्ट का कलर। सो अभी मैं इन टेन डेज जो ये वर्ड है उसके पीछे मैं एक ब्लैक बैकग्राउंड लगा दूंगा ताकि वो काफ़ी ज़्यादा कैची लगे। सो बैकग्राउंड लगाने के लिए आपको एक पहले बैकग्राउंड लेयर लगाना पड़ेगा ऐसे कुछ, और आपको इसको बड़ा करने का है और सेंड टू बैक के ऊपर क्लिक कर देने का, जैसे कि ये रहा। सेंड टू बैक के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली इसको कर देने का है क्रॉप, सॉरी आपको क्रॉपिंग वाले ऑप्शन के ऊपर जाने का है, उसको एनेबल करना पड़ेगा एंड आपको सिंपली इसको कर देने का है ऐसा कुछ क्रॉप, और काफ़ी ज़्यादा ईजी है। एंड या गाइस there you go. अगर आपको थोड़ा अधूरा सा लग रहा है सो आप अपने स्क्रीनशॉट को थोड़ा बड़ा कर सकते हो और एंडिंग में आप आ, कोई भी इमोजी डाल सकते हो, कोई भी शॉक वाला इमोजी या फिर कोई भी इमोजी आपके थंबनेल को जो मैच करता हो वैसा कुछ emoji, and boom there you go. So yeah guys that was it for today's video. I know मेरा थंबनेल कुछ खाली खाली सा लग रहा है, बट आपका स्क्रीनशॉट जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा आपका थंबनेल भरा हुआ लगेगा। सो I hope आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और अगर आपको ऐसे कुछ और टिप्स एंड ट्रिक्स चाहिए so do comment down below. Bye bye.